Bollywood star Kangana Ranaut के घर के पास रात को किसी ने गोली चलाई। गोली चलने की आवाज़ सुनकर कंगना रात भर सहमी रही। हालांकि मौके पर पहुंची Manali पुलिस को गोली चलने में चलाने का कोई सुराग हाथ नहीं लगा है। पुलिस की जांच के दौरान फिलहाल कोई सबूत नहीं मिला है। कंगना का कहना है कि किसी ने उन्हें डराने की कोशिश की है। इसके बाद से उनके घर की सुरक्षा बढ़ा दी गई है। फिलहाल पुलिस की एक टीम कंगना के घर की सुरक्षा में तैनात की गई है। सुशांत सिंह राजपूत की आत्महत्या के बाद से कंगना लगातार अपने बयानों को लेकर चर्चा में है। कंगना ने बताया कि मैं अपने बेडरूम में थी और रात लगभग साढ़े ग्यारह बजे मुझे पटाखों जैसी आवाज़ सुनाई दी। पहले मुझे लगा कि किसी ने पटाखा चलाया है, लेकिन जब दूसरी बार आवाज़ आई तो मेरे दिमाग में ख्याल आया कि इस समय Manali में टूरिस्ट भी नहीं आते हैं तो पटाखा भी नहीं चलाएंगे। ऐसे में एक गोली लगने जैसी ही आवाज़ थी। उन्होंने कहा कि मैंने एक बार नहीं बल्कि आठ सेकंड में दो बार फायरिंग की आवाज़ सुनी। मुझे ऐसे लग रहा था कि जैसे घर की बाउंड्री के पीछे कोई था, इसलिए मैंने तुरंत सिक्योरिटी को बुलाया। मैंने जब उनसे पूछा तो उन्होंने बताया कि हो सकता है कि कुछ बच्चे हों, हो सकता है कि मेरी सिक्योरिटी के आदमी ने कभी गोली चलने की आवाज़ ही ना सुनी हो। हालांकि बाहर कोई नहीं था, हम घर पे पांच लोग हैं। इसके बाद हमने पुलिस को बुला लिया। कंगना ने कहा कि पुलिस का कहना है कि शायद कोई चमगादड़ को मारने की कोशिश कर रहा हो, क्योंकि चमगादड़ सेब की खेती को नुकसान पहुंचाते हैं। शनिवार एक अगस्त सुबह हमने सेब के बगीचे से मालिक को बुलाया, लेकिन उन्होंने कहा कि उन्होंने कोई गोली नहीं चलाई, इसलिए हमें लगता है कि हमें डराने के लिए किया गया है।